पहले जो हम our कोई भी खड़े हो यहां पर यह अपर भी इसके लिए एर्थ तो इसके लिए यह होता है के वेस्ट होरी जोन ठीं के अब इस रहुत है तो हमारे पार से टोडल साइन कितने होते हैं मैं आपको पारसर बताता कितने साहिस होते हैं करें खिलो आई तो जोडिक्र अने अलिग करती है तो जो साइन यहां पर होगा अगले 24 घंडे बाद वह यह यहीं पर आ जाएगा मजब नियली ठीक है for example अब हम suppose कर रहे हैं यहां पर जो साइन है वो है आपका फॉर्ड टाइम बिंग आप मान के चलो कि यह लिख लेना रहे इस्टन होरी जोना ठीक है माल लो यहां पर एरीज है ठीक है एरीज के बाद अगर एरीज यहां पर है तो अगले 24 एरीज कितनी देर में बजल जाएगा कुछ आइडिया ब्लब्स करना चाहां तो कर सकते हो यह अगर एरीज यहां पर है तो यहां पर कौँजा साइन होगा करें पर लेपर सब्सक्राइब कर सब्सक्राइब कर दो है तसलिए अगले दौ मिनटे बाद अगले दो मिनट के बाद यहां पर क्या जाएगा एरीज यहां चला जाएगा यहां पर लिब्रा जाएगा और यहां पर टॉरास आजएगा अब आपको यह क्यों बता रहा हूं यह तो अगले 24 गंटे में भूम के कही ना कहीं यहां पर इरीज आजएगा इसको बताने का मतलब यह था यहीं से हम और यहां पिए सब्सक्राइब यहां पर है यहां पर है यहां पर समझ में यह पराइस है यहां पर है सपूंज यह इस तर्ण होलिजार्ण बाइसिक से बाइसिवान है, यहां से आप सारे उनको देख सकते हो, अब यहां से जो साइन आगर को ऐईस्ट दिख ँरा है तो असेंडेंट बेसिकली क्या होता है यह जो हमारे जो चार्ट है बेसिकली जिसना हमने कहा कि यह 12 सेक्शन में डिवाइड है इस 12 सेक्शन को हमने एक rectangular form में इस form में ड्रॉगल लिया वैसा कर आप western astrology देखोगे तो वह circle में दिखाते हैं सब चीज़े ठीक है लेकिन हमने क्या कर लिया इसको form कर लिया हमने यह बोला कि यह जो है यह जो rising sign है जो हम eastern horizon कह रहे हैं यह होता है हमारा rising sign और असेंडेंट यह होता हमारा rising sign और असेंडेंट ठीक है तो यह जो rising sign होगा यह हमारा rising sign जो first house है यह जहां पर ने वन लिखा है यह first house है अभी यहां पर जो ना अभी इस तरह किसे अलग हो यह first house है यह second यह third यह fourth यह 56-7-8-9-10-11-12 एंटिक्लोगवाइशन है हमने काउंट करते समय है और नॉर्मली अगर आप कोई बैसिकली किसी का चार्ट उठा कि जो नंबर यहां पर लिखे रहते हैं यह 5 यह 6 इस तरह किसे लिखे तो वो यह राशिया वह होती है यहां पर zodiac sign हमने पढ़े तो यह होत सबस्क्राइब यहांपर सफोर्स करो यह यहां पर तॉरस हो ड़िक है आपने आपका टाइम आण जब आपका बत हुआ था उस रभी हो सिग्लेशन में चमल मैं यहांपर हो डिय चमेख अब क्या होगा यह आपके बत के टाइम पर अगर यहां पर वह तो आपका जो तो यहां पर आपका Aries नुम्ब एक लिए न खेंगे यह उनल लेकित फिर ना लेकर सब्रोली में यह हमारा बन गया कि यह जो Ascendant है आपका Aries Ascendant है अब इसके लिए चार्ट आता है अब आपको चार्ट भी दिखाता हूं कि यह कैसा identify करना है कि अगर 12 बजे पैदा हुए है तो यह होगा यह वही Ascendant है ठीक है हाँ हर दो मिनिट में क्यों क्योंकि ना यह 12 साइन होते हैं ठी इससे माल नीजे मकर राशी आ जाएगी है कैप्रिकॉन आ जाएगा दो मिनिट के बाद फिर गुमता रहा गुमता रहा रहा प्रॉक्स चाविस घंटे में वाभी सभी एक्वेरेस नहीं पर आ जाएगा ठीक है तो यह अभी तक हमने देखा कि बेसिक जो चान वो था हमारा अब एस्टरोनौमी थी वह मनें देखिए अब शार्ण को आपने बताया कि उस तक पर जो साइन वो राईजिंग साइन होता है तो यह जो एस्टाम सेम टम से अलग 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 लगन होता है नहीं को हम लगन को हम लगन को हम हींडी में लगन बोलते हैं इंगलिश में पर तो इसको हिंदी में लगन बोलते हैं अब हम आते हैं अब देख लेते हैं आप परसुर आशी बताए थी तैली राशी होती है एरीज इसके जो लॉड होते हैं यह हमने इसको इस तरीक से बना लेते हैं इसको आप नोट भी कर लेना जूडियक जूडियक यह या फिर राशी लॉड इसके मालिक कौन होते हैं कि हर राशी को एक ना कोई प्लैनेट ओन करता है कि अब यह आगया फिर्स्ट पहली राशी होती है एरीज इसको हम मेश राशी भी कहते हैं इसके जो लॉड होते हैं मार्स इसके राशी होती है टॉरस टॉरस के जो लॉड होते हैं वहोते हैं वीनेश टॉरस को हम हिनिवे विशॉप कहते हैं जैमी नायी था मिथन मिथून राशी इसके लॉड होते हैं वहोते हैं मर्कृण यह याद करने वाली जीजिए याद करनी पढ़ेंगे और यह important है कि कैंसर इसके लॉड होते हैं मून लियो इसके जो लॉड होते हैं सन शिक्स वर्गो वर्गो के जो लॉड होते हैं फिर से मर्करी सेवन्थ लिब्रा यानि की तुला राशी ठीक है इसके लॉड होते हैं वीनस एड़ राशी स्कॉर्पियो मार्स नाइन्ट सेजिटिरियस इसके जो लॉड होते हैं वो होते हैं जुपिटर टैंथ राशी यह होती है कैप्रिकॉर्ण इसके जो लॉड होते हैं वो होते हैं सैटर्न इसके जो लॉड होते हैं फिर से सैटर्न त्वेल्थ राशी होती है पाइसस इसके जो लॉड होते हैं फिर से जुपिटर यानि कि आपने एक चीज़ देखिए अभी तक ठीक है मार्स किस-किस राश्यों के लॉड है अगर हम इसको वैसे नंबर्स में लिख लेते हैं ताकि यह आपको याद करने में भी आससा नहीं हो इसको आपको इंपोर्टन है याद करना है और विदावर याद करें यह होगा नहीं मार्स किस-किस से लॉड होते है मैंने कहा है एरीज है मतलब फस्साइन हम वन और टू के ऐसे लिखेंगे वन को वन और फिर मार्स किस से लॉड है आपको वन और एट के अधर अधर लॉड ऑफ फस्साइन एंड शायं कि अधर यह जैंट नहीं है फिर से जैसे टेंथ पर सैंटर नहीं नहीं प्रिकॉन एक विट क्याम अधर और कुम्भर आशिको शैटन रूल करते हैं घ्र के वीनसकी कौन कौन सी राश कह etti क tid और से टॉरी जॉरर इंडर फाय। इंड अ dif म्रकुर्यद से नंबर एंग और वर्गौ मुन सिर्फव एक राशी को ओन करता है जो कि है तो आपको याद रखना है कि आपको यहाँ पे 6, 6, 7, 8, 9, इस तरीक से लिखा हुआ दिखा हूआई देगा. तो आपको पता होना चीह है कि 1st का मतलब कहा है. 1st का मतलब है Aries, 8th का मतलब है Scorpio, 7 का मतलब है Libra, हिंदी में भी पता जाएं कि 7 का मतलब तुला है, वरगो का मतलब कहन्या है. ठीक हैं? तो यहां पर मान लीजे फाइव लिखा है तो मतलब है कि इसका इसेका राइजेंग साइन कॉनसा है पहली चीजा राइजें परोको अगा आ पाट elder साइक से सिंग लुपinator सिंग राशी को लाके रख दिया तो जब हमने यहां पर राशी को लाके रख दिया तो यह सिंग लगन का जो यह इंसान होगा इसका जो लगन होगा वो हुगा सिंग रैट इसन होरीजॉन पर जो साइन राइस हुआ था वो कौन सा हुआ था यानि कि single लगने का लियो असेंड वह था उस ताम पर तो आप हमने यहां पर लग दिया 5 तो 5 का यहां पर आपको ऐसी लिखा हुआ दिखा देगा 5 6 7 8 9 10 11 मालिया कोई बोलता है यहां पर यह कौन सा यह कौन सा है यह कौन सा है लियो है वाला फर्स्ट हाउस मा आपका लियो ह कि यह आपको याद करना पड़ेगा यह बहुत ज़रूरी है कि अब हमें तो चीज़ें दिखने वाली है वह इसी तरी कि अब हम देखते हैं इसको याद कर लो कि अभी हम थोड़ी दिर में इसकी फिर से प्रेक्टिस करेंगे अब मैंने आप से कहा यह है फर्स्ट हाउस यह से कभी नहीं लिखाए दिखाए यहां पर राशिया लिखी होंगी तो अब मैंने आप से कहा था कि लास्ट सेशन में हमने बात की थी कि दुनिया में जो हर चीज है ना वह टोटल शत्ती चीज़ों से मिलके बनी है बाराल प्लैनेट साइन और हाउसे तो टोटल शत्ती आप वही चीज देखते है कि कौन सा हाउस किसी की चीज को दिखाता है कि कहीना कैसे अगर आप यह देख रहे हो कि आप यह बोल रहे हो कि हाँ हर चीज से मिलके बनी है तो हाउस इससे मिलके बनी होगी एक उप्यों हम आज कॉन सा हास की सीज को दिनोट करता है तो सब्सक्राइब करते हैं आप नैसे कि यह थास हूस यह थैसsst अस्मारा होता है अशेडंड है यह ना में तर feedback है सबसे इंपोर्टेंड हम यह दिखाता है white house first house दिखाता है self खुद को दिखाता है मतलब इसका खुद से relation है हम houses में तीन चीज़ें पढ़ेंगे relation body part और एक general जीज ठीक है यह होता है self self में जो भी आगया आपका confidence आपका color हर चीज जो self की होगी वो यह first house को denote करता है ठीक है और body parts में यह पूरी body को denote करता है तो एक बहुत छोड़ी सीज़ हमें यहां से समझ सकते हैं कि अगर body में कोई चीज खराब हुई तो अगर first house strong अगर मालो यह पूरी आपकी body है मतलब मालो यह first house आपको पूरा body है यह king है यह सब आप पूरी body को body अगर वैसे देखो तो especially यह rule करता है क्योंकि यह king है तो यह brain को rule करता है इस तरह की साथ समझें ठीक है यह whole body हाँ कि यह rule करता है brain को इतना सा आप याद रखो बाकिया आपको कुछ याद रखने दरूत नहीं जहां भी कहीं कुछ नहीं हो रहा है देखो आपका confidence कैसा होगा आपका color कैसा होगा आप दिखने में कैसे होगे यह सब चीजें आपको first house बता देगा है रेट है कि second house है यह first house की self का है second house है house of family यह है accumulated wealth यह wealth का होस है यह आपकी मतलब जो बोलते हुआ आप किस तरीके सा आप बोलते हो यह उस चीज़ पे डिपेंड करता है वाणी मतलब यह कि बोलना ठीक है उस चीज़ पे डिपेंड करता है आपकी speech को दिखाता है कि आप मीठा बोलोगे या कैसा है यह सब चीज़ों को सेगेंड हाउस आपकी टंग को दिखाता है आपके टेस्ट ऐसा वह इंसान का लिए आइस को दिखाता है बाद फेस पूरे फेस को दिखाता है आप कैसक्ट तो फेस के चीज़ों को दिखाता होगा नोज इत पूर्हेड नेक और यहां तक यह फूड़ पाइप को दिखाता है फूड़ पाइप में कुछ एरिया ना इसमें भी आता है थार्ड हाउस में असी को आप है इसे को आप यार करना वड़े है थीरा थार्ड हाउसो पहला मैंने कऊ और यह निम्यक्ड मेंडी को दिखाता है ठाट हाउस र्दार दिखाता है कि कि नेबर्स को के आपके चोटे भाई बहुत को यकलर सो भबैंग डिखाता है थाथ čिज ये श्ट ट्रेवलस को दिखाता है कि यह शॉर्ट ट्रेवल्स को दिखाता है नेक को भी यह दिखाता है कि बिंड पाइप को दिखाता है है ठीक है आपके शॉल्डर्स आम्स और हाथों को भी यही दिखाता है थार्ड आउस और इवन इर्स यह थार्ड आउस है तो पहले हाउस के अगर हम रिलेशन की बात करें तो पहले हाउस का रिलेशन मुझ से है है खुद से है सेकिंड हाउस का रिलेशन फैंमिली से है थार्ड हाउस का रिलेशन आपने चोटे भाई वैनों से है और यंगर ब्रदर रें सिस्टर से है नी शॉल्ड वाइवे वैन रसे इंभर से अधिक है अहां अँग चाहिए एक सब्सक्राइघ। कि सबस्खों सब्सक्राइब करें है। उसके बाद है दिखाता है प्रॉपर्टी गाउस था अब शुपर्टी या वेहिकल वह मलब यह प्रफ़टी व्हेहिकल मिद चेस्ट इह हाट को दिखाता है यह हाउस है education का main house primary house of education is fourth house primary house of education is fourth house इतना याद रखना बस और प्रापर्टी वहिकल लैंड जमीन हमीन सब चीज़ को रिखाता है heart chest और main house primary house of education primary house याद रखना इस चीज़ को ये primary house of education है हां वाल फ्राइमर्स ऑफ सेल्स हें सांध हॉस फैमिली है थर्ड हाउस हाउस नेबर है और चार करते हो में चीज़ हाईल्य करते हूं जोंकि हम आगे यूज़् करने वाले यह हमने सेल यह फैमिली थे कि है यह जो इसको यूज करेंगे अगय चलके हम जो बैसिकली यूजम सब करेंगे बट है इनको मैं जी चीज जंको हम उठा की सलेंगे वह यह वह इह वह हुआ solutions सब्सक्राइब करें लेकिन चेप्टर वाइस के बाद करें तो हम पढ़ेंगे इन सब चीज़ों ठीक है उसके बाद फिफ्थ हाउस है शीमेर क्या प्धा मैं करें कि वाग ऑडी का गीट हम इसे वहां पर ट्रीक्षन एक जानने नियुक्त उसको पता है में तो हम प्रिडिक्षन लिखवा और लिए नियुक्त कि फिफ्त हाउस और चीज को दिखाता है लॉव का प्रैमरी हाउस है इंटेलिजेंस अब मालो ना जैसे हमने का आगे फॉर्थ हाउस एजुगेशन का है फिफ्त हाउस एजुगेशन का मालो सब्सक्राइब दोनों हाउस मिल गए गई इसे इन दोनों में रिलेशन बन गया लेशन कैसे बनता है हम देखेंगे आगे तो सोचो अगर एजुगेशन और इंटेलिजेंस मिल गई तो कितना अच्छा कॉम्बिनेशन है ठीक है इस पिरिट्वैलिटी फिफ्त हाउस स्टमक दिखाता है यह बॉड़ी पार्ट में इस्पेशली पैंक्रियाज स्प्लीन औ और आपके डाइजेस्टियो सिस्टम को भी दिखाता है ठीक है इवन चाइल्ड बर्थ के लिए यह बहुत इंपोर्टेंट हाउस है अब के चीजें यूज करने वाले अपने पडिशन कंछेश्टियों यहां से बता चल जाएगा कि आपका लव अफ्यर होगा या फिर लव अफिर नहीं होगा यहीं से बताच जाएगा कि कि इन्टेलिजेंट आप हो पिर था उससे क्योंकि अपने इंसान की लाइफ में एक इने चुने इवेंट होते हैं जानने वह यहाते हैं कि क्या कि मेरी education कैसी होगी मतलब आगे चल कि क्या होगा क्या नहीं होगा वह इतनी इतनी चीजें हैं उसमें हमारी important है इसी से 5th house से आपके love के बारे पता चलेगा कि affair थे अफेयर हैं या फेयर होंगे या नहीं होंगे तो इस तरहीं के से पता चलेगा कि सिक्स्था हूँस कि सिक्साउस क्या दिखाता है हमारे servants को दिखाता है यह बेसिकल आपके job का house भी है litigation भी दिखाता है लोंज दिखाता है आपके उपर जो डेट चड़ जाते हैं वो दिखाता है लोन या टेट एक ही है हो गया यह डिजीज का house है प्राइमरी हाउस ऑफ डिजीज यह एनिमी का है ऐसे एनिमी जो कि आपको नोन होंगे है नोन इनमीज का house है यह house है बहुत important रोल प्ले करता है divorce में यह house बहुत important हो यह एक चीज़ आगे यह बहुत ही मतलब दोगला किसम का हाउस है बहुत ही विगार टाइप का हुज है थीक है सब कहते हैं कि आर्ट वार बुरा घर जाता बुरा होता है लेकिन यह सिक्स्त ना बहुत धोके बाद घर है मतलब अब इस तरह के सब सकते हैं यह नहीं लिखा जिए लिटिगेशन कोड के इस डिवोर्स से सब चीज़ें दिखाते हैं यह डिजीज का प्राइमरी हाउस है ठीक है अहां हम आते हैं अपने इसार अगया अब बोला हूँ से शिक्स हाउस और प्राइब पार्स को भी बोला जाता है तो तो अब बॉला जाता आपके जनरली जैसे मामा हो गए आपके मैटनल साइड उन रिलेशन्स को दिखाता है अब सेवन्थ हाउस दिखाता है स्पाउस आपका पार्टनर इट में भी और बिस्नेस पार्टनर अब यह दिखाता है आपके फिर से आपका है यह आपके पार्टनर का है यह अपना हाउस है यह दूसरे का घर है ओके ट्रेस्ट दिखाए तो कि अब प्रोस्ट्रेट इसमें अब यह अन्म नेमी यह यह बता रहा है इसको आपके इसको अपने करता है यह है आपके प्रोस्टेट दिखाते में में इंटनल सेक्स और्गन्स यह को आप पूछेज नहीं इंटनल सेटों पूर्गन्स को दिखाते हैं पोटिए को बिजनस बिजनेस मैरेजग तो यह सब चीज़ें लिखाता है अब यह सब दिन दिखाता है हमारा सेवन्थ होस अब बोले सब्सक्राइब को लड़का या लड़की के लिए से भी होता है न शे मतलब मतलब जैसे के सादिक के लिए कोई देखने आता है लर्वारे से मैं करें सकते में रार इसके अब सकते हैं और सब्सक्राइब लड़की वह जब तक आपको पता निया मेल नीया फिमेल आपको डेट आप पर टाइम पर प्लेस आप बढ़ देखे नहीं बता सकते कि यह मेल है यह फिमेल है इसलिए मैंड़ेज के लिए कॉमन हाउस है वह है सब्सक्राइब के लिए कॉमन है इस अधोता है मिश्टरिंगा फिमेल है यह स्पेलिंग अलगरे में पर अपने का था सवेंध दो न बता दिया था कि वो जैसे दोग्या किसू का एं तो जैसे जन्रेली कंसिडर करते warmth प्सरें को को उसे एक कि मैं आप हीघिए से ना मैरिज इसलिए आपको इसमें इंपोर्टन चीज नहीं बताई क्योंकि एधर भी चले जाया है यह लिडिगेशन अब देखो ना फॉर एक्सांपल हम जैसे बाकी सारे हम इसी पर कभी जाएंगे नहीं एक बात बताओ इस इतनी चीजे तो मैंने लिखी है भी तक ठीक है यह चारपा होगा बनाया होगा है कि अब यह अधर आपको कि अधर दिखाता है अभी आफेर आफेर आपका होगा या तोटेगा फिफटावस ओ और इखाता है मैंने कहले चैनल वीने लव अब आफेर होगा वह स्केंडर्स लव और वह प्लुटॉनिक लव वह हम इससे देखेंगे अब इसमें लव होगा वह फिफ्थ हाउस में वह वीनेस है वह वह आपको लविग निशर बनाएगा या आपको इंटेलिजन बनाएगा क्या बनाएगा या फिर आपको पेटर प्रॉब्लम देगा या पेटर को स्ट्रॉंग बनाएगा वह हम आगे देखेंगे यह अब अभी इस इतना याद रखूं कि यह यह हॉस को दिखाते हैं अभी एक चोटा सा डाउट क्रियेट हो गया जैसे आपने लिखाया इसमें बहुत सारी टर्म्स हैं आपने जैसे फर्स हाउस से लेकि एट्थ हाउस सकाए अब कुछ टर्म्स हैं जो ना कॉमन मैच कर रही है दो हाउस में उसमें इसमें इसमें हो गया है जैसे अगर किसी की इंच्छ वी को फिफ्ट में पर उसकी एड्जुकेशन वाला हरा भुष बढ़ी है बदी देखो एक एडिद्वेक्शन और इंट्री जों अंतर होता है मुदब बड़ा अन्तर होता है एडियुकेशन अंट्रीजन घूरार वंब्ध जलेए पाद करें इलाउन मस्क इस हिसे इंचेलीजर को प созд call पैस डी करें को जो आपको सब्सक्राइब नहीं हो पाता है लेकिन इंटेलिजेंट होगा कुछ ना कुछ कर लेगा भी यह सब्सक्राइब उसके बाद यह है वह न्यूथ ता एंत्रोप लोजी जिसमें न्यूंड डीजेंट अट जाएघ्रड पॉर्ण फिश्व कर देखाने इस बंद्रफिय से उसके बाद है वह नियु था अधर्यों से इंठ्रोपोलोजी जिसमें कार्बन डेटिंग और यह सब चीज़ चेक करते हैं वह जब चीज़ दिखाता है इसके बाद यह हाउस है फिर से मिस्फॉर्चून हाउस ओफ डेथ यह दिखाता है एक्स्टंडर सेक्स ओर्गन को तो उसके बाद यह अगर बॉड़ी पार्ट में कहो तो एनस रेक्टम या फिर आपकी लार्ज इंटेस्टाइन इसमें से क्या होगा वह हम आगे पगड़ेंगे यह आपको अनर्ड मनी मिलेगा आपको लगेसी मिलेगी यह आपको अपस्टेकल मिलेंगी यह हम आगे बढ़ेंगे इसमें इसमें इंसल्ट आगया इंसल्ट आगया तो डिविमेशन वह हो ओके ठीक है अब हम देखते हैं इसमें इसमें इसम्टान का कौन से हाउस है कि अचांगे अचांग इसके बाद हम आते हैं नाइन्थ हाउस दिखाता है हमारे टीचर्स रिलिजिन आपके फादर को दिखाएगा ठीक है वेन तब तक चायलिज्डिपेंडेंटक अब तब टक यह अपके फादर को दिखाता है यह दिखाता है हाउस ओफ स्फॉच्षून इसाफन अच्छा स्वाड्रेवल की बात की थी हमने यह लॉग давal तो पर लेंड बॉडी पार्ट में हिप्स को निए या बॉडी में आपका जितना मान सहर चरबी है उसी चीज को भी साइब ने इन दिखा दें यह लिखते हैं अब नहीं यह जो पार आदें नाइन था उसा पीकमर से नीचे के पार्ट शुलू जाएंगे अब एट्सब्स देखते हैं अधन विफादर का हाउस है अब फ़ादर का हाउस है आप इंडिपेंडेंट हो जाओगे ना यह फिर फादर का हाउस दिखाता है यह हाउस आपका लेकिन जब तक आपके फादर को नहीं दिखा जाएगा नेमें फिम को दिखाएगा स्टेटस को दिखाएगा आपका क्या स्टेटस है लेक्स को दिखाएगा जौब को दिखाएगआ यह हॉस भी एक इंपोर्टेंट डोल प्ले करता है डिवोर्स में डोल प्ले करें आख शचा रही हनो आपके लेक्स और मीजा को दिखाएगा कि उसके बाद आते हैं 11 था पर यह सबसे बैस्ट हूस आप कह सकते हों यह आपको गें दिखाता है यह आउस किसी भी हाउस की डिवेंस को बढ़ा देता है अपने आप है यह आपकी लेग्स को रिखाता है कि आपके एल्डर ब्रदर या फिर सिस्टर को दिखाएगा और आपके फ्रेंट को दिखाएगा यह सबसे अच्छा हुज है बेस्ट हुज है यह हाउस है फुलफिल्मेंट अफ डिजायस का यह फुल्फिल्मेंट आप डिजायस का तर फ्रेंट्स में आजन की इस जैसे हाउस फ्रेंट्स को वो कर रहा है जो किसा है उसके बाद हम आते हैं 12 तो इसको लिख लिख लिखाएं कि वेल्थ हाउस दिखाते हैं कि डेथ का उस्य भी है यह उसल लॉस का यह उस है आई सोलेशन का यह है आप कहा सकते हैं मोक्ष का यह है जेल का यह हुश अगर देखे तो इसमें पैर दिखाता है आपको यह आप कह रहे थे ना है हिड़न एनिमी यह है और यह दिखाता है आपके ऑकर्ट साइन्स को आपके एक्सपेंसेज होस्पिटल कि आइसलेशन हो ला कहीं भी मेंटल असाइलम हो गया या दूर दराज के इलाके हो गया यह सब खोड़न थाउस दिखाते हैं कि यह पता होना जरूरी है और इसका यह रिजन है कि हॉस्पिटल्स को वैसे ट्वेल नंबर एड्रेस में भी ट्वेल नंबर कर देते हैं तो यह बेसिकले ट्वेल हॉससे अभी तक हमने क्या जान लिए हैं हमने हाउसे जान लिए कि कौन सा आउस क्या दिखाता है कौन सा प्लैनेट में क्या दिखाता है यह हमने जान लिया कि अब ना अब हम स्टार्ड करेंगे अक्यार प्रेडिक्शन तो अभी नहीं करेंगे प्रेडिक्शन में थोड़ा सा टाइम ओल लगेगा कि एक चीज की प्रेक्टिस अब हम करेंगे यहां पर कि अधि अधि अधिए जी पिता ही होजह तर शॉट टावल कॉन सा होगा सर्क्रेडृ गया तर शॉट टावल जया से अपने पता है ना लॉंव तर इस प्रेड़ कर रही हों तो फिर यह जैसे तीन हाउस में है वही तो हम नॉर्मन एस्ट्रोल जी वह नहीं पकड़ सकते हैं मैं आपको बताऊंगा कि शॉर्ट ट्रेवल होगी या फॉर्ण सट्लमेंट होगा ओक्यों कि तीनों को देखना होगा हम एक्जेक्ट्ली आप खतम होते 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 हैं आप सब बहुत को सीख जाओगे दो बचेंगा अप्टेंशन होगी गया है अए तो ट्वल्ट हो गया है हम ने इसमें राच्यव फिट कर दिये तो आच आचा एक बात बताओ यह कौन सा असेंडेंट है यह वर्गो अब माल लेते हैं अब हम इस पर प्लैनेट फिक्स कर लेते हैं प्लैनेट फिक्स करने हैं मैं अभी रैंडम ले कुछ भी लिखते रहा हूं ठीक है सारी हो गये ना कुछ उड़ा दो नहीं नहीं सारी हो गये ना सन मून मार्स मर्करी मर्करी लिखा है है हाँ जुपिटर ठीक अब मुझे बताओ यह प्लैनेट हम लिखते हैं सन मून मार्स जुपिटर साटन मुल्कुरी वेनस आहो केतु एंड वेनस वीनस उड़िया ना इसमें वेनस वांगे यह प्लैनेट हो गया प्लैनेट हो गया मैंने अभी आपको लॉट्शिप बताई है लॉट्शिप किसकी होती है हाउस की लॉड़ होगी और यह है है प्लैसमेंट ठीक है सन कौन से हाउस का लॉड़ है एक यह करके बचाएगा फाइफ ने कौन से हाउस का लॉड़ है लियो का सिंग करों से ठीक है कौन सा हाउस का लॉड़ है अब यहां पर जैसे सर यहां पर सन अब मैं सन को देखू या फाइफ को देखू को यह यह बता रहा है अब देखू Sun is a Lord of fifth house बदब की फिच की ही फिचित ह आची आ पन पन पिदो सन इसनापध रॉड़ फिंटाउस साथ विए ह énormément का सन सेसरे लॉड़़् विटायं सें इन का मष्ट हम ने का सन इसनाप लॉड फेल फिंदा नहीं 5 ऊपना भी आहां पन पन फेलल्चना है पांच भी राशी पड़ी यह फस्ता उगे ना वन टू एंटिक लॉक्वाइस गिन हो गया अग्या एंटिक लॉक्वाइस लोगे ऐसे वन टू ट्री पोर फाईट सिक्स एवन एट नाइट नेम गए सन फीमिंटान एट्री फेल्ट में और बैठा कहां पर सैवन्थ हॉस्में आप मून का सद्रीमों का उसरे कि सवर्मिंकर आप इसमें सिक्स की जगे जैसे जो फॉस्ट आउसकी पर उसमें अगर आप सिक्स की जगावन पुट करते हो अहां तो संस्टाइब तो संसे प्रॉज जाएंगा अगर आप कह रहे हैं यहां पर में करते हैं तो फिर यह टू थी फोर भी तो चेंज द्लाइब फिर मैंने संट कहां पर लिखा हुगा फिर संट लॉड हो जाएगा फिफ्थ हाउस का और मालनों यहां पेठा है और 12 ने वो बैठा हुआ है मतलब ऐसे देखने आए है कि संग राशी कोन से होती है संग की राशी लियो इंटी अपर है कौन से घर में है लियो इस वक्त 12 त्विल्फ हाुस में है टो लॉद्क होगया मालिक घिया जहां उसकी राशी पढ़ी ऊसी तो मालिक होगा न ठीक है 12th ै का ओंग घंक इलिप गेये ऑन अब ऐसी मून का ट्राई करूं यह है कन्फ्यूजिंग है मैं मानता हूं थोड़ा सा थोड़ा इसी हो गए हाँ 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 कर लिए आप ट्राईगी इस पूंग करेंगे यह कौन सी मैंने आपसे बता है कि फर्स्फंट अगat है यहां फर्स ताउस है तरह फंटेंट Wow, Onerora डालना 1डग डेंगे ति बने ट्राईगात है ओस ज्राइग ड्गेए फस्ट होग्त मतलब क्या होता है झाल सकूल मदै मिला को इसमा से राजिजिंग साइन आपको समॉजा था था ना इस तैन में खड़े हो जाओ वहां से चलिसकोब देखो दो जब जन्म हुआ होता है उस ताइम पर जब इसका जन्म हुआ होगा तब इस ताइम बूद बूद मर्करी तो मर्करी इस हाउस और इस हाउस का लॉड है जो मेजर रिलेशन है वो हौसस से बनाने है मून का हो गया लॉड से पाएगा मून का इलेशन हाउस मैं जैसे आप बोल रहे हैं वैसा लिख दे रहा हूं उसका बाद यह बताएंगे ठीक है नहीं ठीक है और कहां प्लेश्मेंट के प्लेश्मेंट हाउस में और उसका प्लेश्मेंट होगा या मून ट्वेल्थ कॉशिक ठीक है इसमें कुछ मून तो बैठा तो है क्वेल्थ हाउस में यह सही है और उनका लॉट सीव है इलेवन देख लिए देख लिए याप वह जो लिखा अगर आपने है तो देख लिए क्योंकि वह अभी थोड़ा सा दिक्कत होगी आपको इस चार्टिक में आद करने कि लिए सब्सक्राइब करने था देख मों की नाजी कौन से होती है एक है कैंसर दोड़ी है यहां पर व्हां से बैड़ा हुआ है जाके बैठा हुआ है त्टिक हैं अब आप पीठा हुआ है मार्स का गलत होगा कोई बात नहीं है और वह थोड़ीं वह यहां हासी में तोड़ी रखाने माला है कि यह लिखना पहुत जरूरी है यह आना चाहिए अभी हम इसी के हिसाफ से जो चार्ट बनाएंगे आगे वो इसी के हिसाफ से बनाएंगे आल मार्स बताए को उति कि ट्रा कीजिये गलत होब कोई बात मार्स का मार्स का तो यह होता है एपका सेवन आउस चैनल मेरे जासा है घ Васता स्यंक हाई है थे एक पर छंक्र खौनेशा होता है कि आसी और उसे भाट ओप पोर्थाउस में यार अधैर और यह बठाउ 10,000 है थेरीज और तु और आपका अंसर है गोलता है घ्रगो संकिusan αो खेसित अरे एक गूतिट से महने है प्लाकी इसमेक को पीड ऑफ careful में म। forgot अब बटाओ इसको पिटर गाम क्या गहेंगे जैसा है मैं लिख रहा हूँ वागी सब्सक्राइब सब्सक्राइब अब तो जुपिटर का होता है सजिटिरियस और अब बढ लॉजिया पर लॉट्चिप में आजाएगा फोर और सेवन देखो अब लॉट्चिप में आपने कहा जुपिटर का फोर और सेवन ठीक है मैं जैसा है वैसा लिख रहा हूं बागी फिर लिस्कुस करेंगे ठीक है और जुपिटर की प्लेस्मेंट है टेन्थ हाउस में नहीं सब्सक्राइब अब बताएगे सेटन का है अब बता है तो सब्सक्राइब ना इन तेन्थ हाउस में अब और इनका यह वाला गर्वार रोता है इसके ना आपको राशी याद होनी चीए अब जान की कौन कौन से राशी होती है ऐसे देखिए सटन की कौन कौन से राशी होती है अप्रिकॉन और इकुरियस मकर और कुम्ब कि मकर और कुम ऊपिर हैं राशी यह कर और कम है कि और यह फ्सकत और कुछ को और है ईस हैं थेनथ प्र चिपन आप ही ट्राइगे लास्ते मर्करी का ट्राइगे फिर देखते रहोंगे तो अच्छा मर्करी का जैसे एक तो मीथून होता है और एक कन्या होता है कुल सेगार ने मीथून है एक दो तीन मीथून तो है आपका नाइन्थ हाउस तेंध हाउस में ठीक है जैसे आप बोल्डों मैं लीख रहा हूं फिर इस कुछ सखें हाउस है BENश्घ फिर डहा है ने रहु के अधने बेटे हुए है और यह मैंने आपको बताया था कि राहु के टू एक्सेस होती है अगर यह हमेशा पहला ली चलते है अग्हार इमों सेंगे समय सामने जलते हैं हम достаточно nei अएंकि लडशेप नहीं है ? कि बतिनी की प्लेस्मेंट कहीं लिए कृ सिर्णुअगी है राहू तो सर पोर्थ हाउस में है बिल्कुल और केतु फूतु हाँ है अपर के तुप हाली क्या आपने बता हो अगर अगर आपने कॉंचा हाउस में तो अब यह फोर्थ में होगा तो यह टेंज होगा वी नियस का बता हूं तो सर बैटा तो है सेकंड हाउस पे ठीक है आपने संकिन का नियस लिग दे रहा है आपके यह अज राती है और सेवें टेट नाइंध और यह नाइंध हाउस का मतरब बीशाब रासी यह नाइंध हाउस में यह रहा है कर्यास कि यार में पाला आ को सब्सक्राइब सब्सक्राइब को सब्सक्राइब जहां से हम कुछ नहीं क्या रहें कि देखी या उआ हम इसकी प्लिेस्मेंट है यह बएस इसकी प्लेशमेंट है आय वह समझ मैं सैर्ध, यह वाला सर्ड हम लोग पर यहां पर देख रहे है कि जो सि मतलब जो प्लाने इत Mozart को रूल करता है वह राजी कौन से हाउस में बैठा है और वह प्लाइट पूद कौन से हाउस में बैठा है लृट कॉल की आच्छा तो जो इस एकृत लीकाइगे वह तीन हाउसी के आएगे को सब् ff लगएगा न की लिए सबाने सब्सक् successive इनलिए एक सब्सक्तब करने कि और ऑज केटरे units केया मुद्न नहीं से हूए जोग़े शुरुड कि सब्सक्र ссыл calm क्युक्ति अक्युक्त करें हुआ कि अब यह अपक्ति इसको यह मेर याप को बना कर लें यह एक ऐसी चीज है कि मतलब जो आगे चलके आपको इसमें बहुत जादा चार्ट आप इससे बनाओं प्लेस्मेंट तो असान है लॉट से में confusion हो सकती है जल्दी आपको अगीकत की बात यह है कि इसकी जरुवत आपको पढ़ने वाली ऐसे नहीं है क्योंकि software में आज इस नौलिज सो कंप्लीट हो कोई अभी देखो मैं हम मैं मानता हूं कि अभी हम जो आगे बात करने वाले वह हम पढ़ाने जा रहा हूं कहीं करेंगे हम उच्छी नीच राशी हमें किसी राशी से भाई कहीं बैठी हो हमें कोई मतलब निया है बट पता होना ची इसलिए क्य अब यहां तक कोई भी डाउट है आपको अभी तक अब लास्ट फिर से बोरिंग वापी सीज में जाएंगे हम जो कि है एस्ट्रनॉमी थीक है अब यह हाउसेस है हाउसेस की मैंने आपको बजाया था थर्टी डिग्री का हर हाउस होता है हστड मिंध रूट है इस्ट्रीिंग्री होते है यह 0 से शुरूवा 30 30 से शुरूवा 60 60 90 इस तरह के सई चलता रहेगा टीक है अब यह भी हाउसेस है इसके भी सब्डिविजन होते है सब डिवीजन होते हैं उनको हम कहते हैं नक्षत्र है उसको हम कहते हैं कि नक्षत्र इसको एसे डिवाइट कर दिया यह होता है नक्षट्र जैसे नक्षाथ ये होता है तो ये डेखो में पहली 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 राशी कौन सी होती है तो पहली राशी मेल एदिगरी होती अ smarter है कि बहुत सिंपल हर नक्षफर का जो डिगरी हो इस हाउस के डिग्री फिक्स है वैसे ही फिक्स है जो की 13 डीग्री 20 मिनिंट्स है कि यह ए भूरिंगों कि पढ़ते जाएंगे तो सही रहेगा वन्हां मैं एक रहा दोरे बढ़ा दूह तो इनके नाम भी होंगे सब्सक्राइब बिल्कुल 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 जुपिर सैटर्न में परिए से कौशिदी आपने याद किया है सिक्वेंस कर दो कर ले नहीं है तो अभी एरीज है ठीक है तो मैंने आपको क्या बजाए था पहला जो नक्षत्र होगा कौन सा होगा किसका नक्षत्र होगा के तुब नक्षत्र होगा कि यहां पर कोई डाउट है तो बता तो अभी तो यह एरीज के अंडर है अभी पूरा सेक्षन जो है एरीज करता है ठीक है अब मालो यह आपका घर है ठीक है घर करता है पापा ने ठीक है सर में आपके बात आपके रहे हैं जैसे यह कंप्लीट आप ऐसा कह रहे हो न कि यह कंप्लीट आउस वान है हमने इसका सब्दिविजिन यह 1.1 1.2 1.3 तो अभी 1.1 के तू है इतना अब इस तरहीं है यह आपका रूम है ओके आपका रूम है आपक अब लेकिन आपको तो सबको इक्वल इक्वल हिस्सा देना है अब आपने मालनों आपके घरवालने के आप आपको दिया अब लेक्रा दीक्री है दूसरे वाई को भाई को भी है अबका तीसरा भाई हो गोला अब यह दोनुको देरा डिग्री दिया मुझे कुझ ने दिया तो उसको हम कहेंगे ठीक है तू एकाम कर 26 दिग्री 40 मिनिट से यहां पे ले ले लागी नेक्स्ट में होके बाकी नेक्स्ट राशी कौन सी होती है अब यह आपके पापा का फर्स्ट हाउस खतम हो गया अब सब्सक्राइब कि यहां तो एरीस तो एरीस की लिमिट तो ही तक है बाउंडरी तो आपके घर की ही तक है सेकेंड क्या हो गया था है कि सेकेंड कौन सी राशी होती है है सेकेंड होती है टॉरस यसरुट ऑर्टि इनक्सट्र से बातते है शाचर ने लगाए ठीक है इसको कुछ अरिया मेरे वहां पर दो जो बचा हुआ है इसमें चोटी इसी जो आपने उपर नक्षत्र का लिखा है अभी 13 डिग्री और 20 यह फिक्स है मतलब यह सभी में सेम ही चलेगा यह टेबल जो चला है बिल्कुल बिल्कुल सब्सक्राइब अब मालो पर मालो क्या कहते है जो टॉरस की पहली राशी होगी तो मालो टॉरस यहां पर आ जाता है कि तुम्हें मैं ये डिसाइड करता है विम्षोतरी दशा जबाँ पैदा हुए ओ तो क्या होता है आपको कभी करी केतु कि कि कोई हजार लोग किसी को केतु कि किसी को वीने सी कि इसी को संटी तो यहां से रिखाई तो उसने कहा कि ठीक है तुम एक काम करो तीन डीगरी 20 मिनट तुम यहां पर ले लो ठीक है घर पर और बागी तरह को जो दस दीग्री है वह तुमारे चाचाई रिपने लिए कि अब यह थ्री थ्री मैंने दुबारा लिग दिया फोर आ गया तो फिर फिर फ्लेनेट कौनसा होता है मून मून क्या हुआ टेन डिग्री से कब तक चलेगा ट्वंटी त्री डिग्री कि प्वेंटी मिनिट्स कोशी की समझ आ रहे हैं कि दुबार रिपीट करना हो तो तो 23 डिग्री 20 मिनिट से 30 डिग्री यह कि इतना हो गया प्रोक्स निली चालिश मिनिट हो गया अब यहां से इसके लिमिट तो खतब हो गई अब शुरू हो गया जैमिनाए जैमिनाए में फिर क्या हो गया मार्स कितना होगा कितना बचा था चेड़ी इसमें अब सन को जो बाकी का टॉरस में जो एरिया मिला नक्षत्र तो इसमें हम राउंड आफ लेंगे ही एक्जाक्ट एकडम उतना ही डिवाइड करना है जैसे अब कि अपने एक किताब है किताब का जो विर्थ है वो है तेरिया डिग इतने मात है यह आपने यह विक्स कर दी तीसरी वाली जब किताब आप इसके उपर रखोगे तो यह इस बांडर को तो क्रॉस कर जाएगी न वह यहां पर तक कुछ आईगी इतनी लेंद हो तो अपनी लेंद गेरी गई इस तरीके से वह फिक्स है वह इतना आएगा ठीक है तो उसके बाद जमी नहीं आता है सी तक क्या आएगा मार्स के बाद क्या आता है राहू ऐगक त्माम में क्या आएग राहू इस देग्री नस्क्राइफ मिनिट आड़ोगे तो क्या होगा बीश गाक U एड़ो हम थर्टीन ट्वेंटी है इंग करना अदर हां ओक्योंकित अधिर्व नौन तो स्क्सक्ष्टी पर फिर एक मिनटए मैं डाइड कर दोगे ना सब्सक्राइब नाइनटी ट्वेंटी प्लस फॉर्टी मिनिट क्या हो गए एक डिग्री बन किया ओक्यों ठीक है यह पीछे वाले जो है मिनिट में है वह ओके तो सिक्षी ट्वेंटी मिनिट मुलें है ठीक है अब यहां के बाद क्या आता है फिर से सब्सक्राइब है अब बचा कितना है टीन दिग्री बीस मिनिट है तीन दिग्री बीस मिनिट पर चाहिए अब इसको तुछ आपको लिंक करना पड़ेगा यह यह है जैमिना आगया और का सब्सक्राइब होता है इस發現 उप्सक्राइToday कि अच्छुना बच्छा फिर में अक्षा कैंसर में का शुरू होगा फिर से उपेटर आपास qi göster ng suit कि हां वो 21 degree से 30 degree थी न कि ड़ू ने लगाए तो इसे खो है यह है यह न कीडिकी से 30 degree जुपीटर ओक्यों ठीकिश अब ये क्या हो गया एक में फिर से जुपिटेफ शुरू हो जाएगा ते इंडिगरी पीस मिनट में उसके बाद एड़ आता है एड़ में क्या आता है सैटर नाइन्थ क्या आता है अपना मर्करी साले प्लेनेट खतम हो गए न हुं खतम हो गए अब देखो जादू एड़ थे यह फिर खतम हो गाइख आतता है इतनी साइकल हो त 앞에 मर्करी तो मतब फिर का होगा मना फॉर साइन्स ओण। हसगी दना है उब्लत्र तो फिर यह क्या हो फिर से शुरू हो जाएगा लियॉ में च्सिति पूरा याल यह तो पूरा हो गए संद्र से बना जाएगा जो है कि पूरा यह तो इस तरी है से घृट उतर रहे गार वर्गो में से आइस तो मैं इसको यहां पर लिख दे रहा हूँ कि यह आगे आपका ठीक है यह एरीज में क्या होगा यह लियो का जैसा हो जाएगा लियो इसमें क्या हो जाएगा वर्गों का जैसा तो सेम इस तरीके से फिर आगे हम चलते जाएंगे इस तरीके से चलना है इस तरीके से इसी सिक्वेंस में इसी पैटन में आगे चलते जाए इस तरीके से चलता जाएगा और रिपीट होता जाएगा आगे समझ आगे आगे सब्सक्राइए यह तो क्या इंट्रेस्टिंग था है यह अब फूर एस्टनॉमी की बात करते हो वहां पर फूरा सा बोरिंग हो जाता है यह फूरा सा मज़ा आता है इसको अपना एक दसा ऊपने देविए जो योगिनी देशाच्तिस आल इस तरीकी से बहुत भी हों के बट जो हम मेजर फालो करते हैं वह बीख करते हैं विम ऑद्री का मतलब फाला है कि तर नाम कभी नाम एंदिखा की इम आपा ही क्वादें कोई आइडिया नी है को अशीक यह यह आपने इमश एक दसा के साइकल जो 120 एर तक लगती है ओके तो सरी यह जितना भी डिग्री वाला होता है यह सब डिग्री सारी नक्षत्र का पार्ट है यह बहुत यह जो विम्शोतरी दसा है ना एक इंसान मतलब नॉर्मल दसा ही जाती है जिसे मैंने आपको जिस पैटन में आपको या थे के तू के तू वीनस सब्सक्राइब लिए यह उसी स्ट्वेंस मैं आएंगी है यह स्ट्वेंस मैंने आपको लिखवा है यह याद करने के लिए आता है मैं आपको हुँँँँँँँट्र के आपको करेंगे हम अपनी मन की लें पता हमें सब होना चाहिए कोई हम कभी बिलीब नहीं करते हैं मांग लिक और काल सर्फ दोस्पे लेकिन पता होना जी भाई होता गया है in the city आप इसको लिक वेर्वन कि तुजा करता ह cultivated in this event ये करता है ट्वेन्टी येलस ये करता है शीक्स ट्रमूwn करेगा टैने मार्स करेगा साथ तहां कर एक Kalaisतर होड़ा 어 कि है जब ऑने सम्कुरभ हो गाएगा वंग करता है कि सबसे के तुह आर्मार्स होते हैं जो वो करते हैं तरह कई कि थर्टीन-वेंचेफित होगया है अले यह लो है एक एंटन ओक है आथके है अब अंतर दॉस्टा कैसे निकालते हैं अब दिखो लिए न महादर्शा हो गई महा थे चल ली है लिए मून की है तो मुओन कहता है कि नहीं और 142 152 हो सकते על 01ley अब आ था क्षब nazha केसे कि बंढ़ी विविजन ओफ माहा दर्षा 9kell नौत प्लैनेट है तो दिवाद है यह तो नाय तो आप सर्फौ आप ने अभी अब यह बताया यह महा दशाद यानि की महादशा skipping शोत्री मतलब महा है फिर्फ मतलब 2001 कि क्षेम करें यहाम अंतर नहीं हो गया उसको क अंसको दर्शा बोलेंगे वि मों 2030 या उसको बोलेंगे कि उसको अप लिए ओके ठीक है यह हम 120 एसके होती है आप अब एक प्रम इसको एंपर प्रोश करते हैं कर दो कि आप जो रहा हुआ है यह दुटारी इसका क्वोड टाइम लिमिट है उसका कोई टाइम लिमिन अब इस साल फेलिए उसल बिन पर चलता इस आल पिए शल को और शुटार चलता है विम्सोत्तरी दसा कुछ नहीं दसा सब्सक्राइब करते हैं कि 120 साल की इंसान की लाइफ होगी तो सारे प्यानेट की उसको महादशा या अंतादशा आ जाई प्याइब कि इसमीं क्या होता है 1200 महादशा में कि पहले साल आपको केतू की दसा आइगी बूल जाओ यारी सब बूल जाओ कुछ नहीं है इसको महादशा आती है साथ नम्बर केतू की महादशा चलेगी वह साथ साल जलेगी मालों के इन्सान 2000 अधा हुआ तो 27 तक उसको कि ठीक है उसको फिर दोजार 27 पर आ गयते हैं हम दोजार 23 तक उसको सन के मार्स से चलेगी तूसाइब 43 तक उसको 33 से 43 उसको चलेगी वीनस कि 43 से 50 चलेगी उसको मार्स इस तरीके से चलेगी और इसी सिक्वेंस में आएक लिए इस निम्रोजी ना वह लग है वह लग गौसीब टोटले डिफ्रेंट है उसका यह कोई लिंक नहीं एंजी तो ने इस शेप जानना चाहता हो कि सब्सक्राइब जाप कोई बच्चा पैदा होता है तो उसा पैदा होने के साथ-साथ जाने वह पूंजाना यह दिगिए यह सब्सक्राइब क्या होता है कि जैसे किसका बर्थ हुआ कि उसका बर्थ मालो कैंसर में हुआ है कि पहले पैदा हुआ तो उस टाइंप चलो मालो जुपिटर की दुपिटर शुरू होगा अब वो जुपिटर दस दिन चलेगा वो डिपेंड करता है वैसा नहीं है कि जुपिटर पैदा हुआ तो सोजा साली चलेगी इनीचली पहले जब बर्थ के टाइम-पेस चाहिए कि बात कर रहे हैं क्योंकि हो सकता है जिदिन उसको पैदा हुआ हो जूपिटर अपनी डिग्री से काफी आगे बड़ सुखाओ ए पार समया है आठ जुपीटर चैंशरमें कांसर निख राशी है उसके नदर जुपीटर का नक्षाथ होटा हम था हाँ कैंसर आगए आपकी ता इस इस चल रहारा है आपको जुपीटर पहला पहले 0 degree से 3 degree 20 मिनट तल्किंट पहले रहे हम 10 degree वहां खतम कराए है जैमिन है में थिए तुम अब क्या होता है तो अब क्या होता है मालों जब इसका बर्थ हुआ है यह अगर आपको मालों टीन डिकार है टीन डिकली पर जुपिटर है उस TIME पर जब इसे केंसर राशी होगी है जब इसका जर्म होगा जब जुपिटर के नक्षत्र जो है वह यह यहां पर पहुंच चुका है इसको कितना है से बीस मिनट कम्प्लीट करने है तो यह ना अठारा सब्सक्राइब कि यह सोरा साल नहीं होगी एक साल दो साल तीन साल उसके इसाफ से गरवट करेंगे इसको आच तो इस तरीके से वह डिसाइड हो रहा है अधर क्लियर वह दूट याप इस अधर प्लानेट के वाइस को डिवाइड होगा इक्जैक्ली जोगी आपने बोला कि किसी का अगर कि अधर मालों किसी का नक्सात्र में अरीज में हुआ है साहीन उसका मून वहाँ पर है और के तुप कितना आगे जा चुगा उस पर डिपेंड करता है कि अधर इनके जोगी टोटल नंबर रहे एक साथ तो नहीं आएंगे ना इतने हैं इसके एक सब्सक्राइब कि अधर मुझे आधर गंडे अधर मुझे अधर मुझे अधर मुझे अधर मुझे तो अभी ना ऐसा नहीं होगी सब एक साथ जाएंगे पहले को केतु की महादशा आएगी एक इंसान को पहले सिक्वेंस में चलते हैं मैंने कहा था कि आपको केतु की महादशा आएगी उसके अंदर उसके सब्डिविजन होता है अंतरशा उसका सब्डिविजन होता है प्रति अंतरशा तीन दर्शा होती है बस महा दशा भी आएगे अंत्रसा भी आइगे प्रति AB Ichis नुर् decks परति आंतर्दशा उस लुण इसका MD महा दशा 9 नप है और फिर दिटीड़ीने इस इकल टू प्रति आंतर्दशा और 9 क्यों कि यह हमारे पास यहां पर हम उसको नहीं करते हैं प्रूटर यूरेनेस और नेप्चुन को है उनका सिग्निविकेंस आपको सेपरेटली बताऊंगा आया समझ में कि इसमें डाउट होगा तो कोई वात में दुबारा पोच लेना ऐसा कहीं भागे नहीं जा रहे हम कोई नहीं मैंने आप से पह इसको आप अंधर्टा से निकालेंगे तो साथ को 900 का तो करना हो आज आज गर्जेए कि देखो वह बसकी हो कि किस तरीगे से आपको निकालनी आँ अचा आप्लीव बाता ली और ऊटौई एसको निदी नहीं के निकालते कैसे हैं क्या होता और आज आए आज गोसे क्लिक कर सब्सक्राइब करते हैं जैसे का आपने बता तक एक सब्सक्राइब के बारे में वह गलब पेडिशन जीज है वह जो हम नाड़ी नक्षत्र पगड़ लेंगे वह हम पगड़ लेंगे सब्सक्राइब कि यह हर महादशा के लिए वह हम देखेंगे तो सब्सक्राइब तो अब जैसे अब राहु जब मेरा ब próp ऐख हैолж stub सब्सक्राइब चलेगा जब तक में 18 चलेगी हाँ बिल्कुल आपके जब स्याप पैदा हुए अठारा साल के लिए चलेगी ओके तो यह इनके जितने भी एर मेंचिन हैं यह जब भी आते हैं यह कंट्यूनियुस ही इग्जेक्ली बिल्कुल सही आपने बिल्कुल सही पगड़ी कि 16 साल जिस अगरा जैसे आपको के तो कि दिसा आई क्यों आई उस ताहिए उसने में थोड़ा सा आइडिया आपको यह जो पढ़ा था ना भी वह कि वह प्लिए इस तरह किसे कैंसर अगर आपका कैंसर राइजिंग साहीन है उसके बाद जो किस नक्षट्रम आएगा तो उस तरह किस न आप इस चीज़े को प्रेक्टिस कर लेना जो मैंने याद करने के लिए का है वह आद कर लेना तभी अमनलब अच्छी आईगा तो अग्ली लाज में खट्टा कर लो आगी आप पूछ सकते अभी तो अभी तो अभी इसके लिए तो बहुत सारा है यह काफी है बन बीग बा तो अगले जो एक ओडिनेट कैसे निकाल ले है वह पता है यह थोड़ी बोरिंग है बट पता होना चाहिए मेरा माना मना करोगे तो मैं नहीं बताऊंगा मुझे को दिक्काद मेरे हिसाब से वह पता होना चाहिए उसको याद नी भी रखोगे तो चलेगा बट अब यह ची अबुसकर नी उसको आलिबाद नी आपको यह उसको इसा नी हो है की जासे अगर आप